रोतक जिले के शिमली गाउ में 16 साल पहले हुई चार हत्याओं के मामले में स्टीफ स्टाफ ने तीन हत्या आरूपी सगे भाईयों को मध्यप्रदेश से गिरफतार किया है आपको बता दें कि 2006 में शिमली गाउ में ठंडी राम, प्रेम, राजिश और काला नामक व्यक्ती की गोली मार कर हत्या करती गए थी जिस पर आरूप गाउं के ही रहने वाले तीन सगे भाई धरमपाल, बहादुर सिंग और सत्पाल पर लगा था जिसके बाद से ही ये तीनों फरार चल रहे थे और 2009 में अदालत द्वारा इने भगोड अगोशित कर 25-25 हजार का इनाम रखा गया था आज पुलिस के स्टेफ स्टाफ को बड़ी कामयाभी मिली है और इन तीनों को 16 साल बाद गिरफतार कर लिया गया है स्टेफ स्टाफ के इंचार्ज हरेश कुमार ने बताये कि साइबर सेल और मुकबीर की सूचना पर ये पता चला था कि ये तीनों भाई मध्यप्रदेश में पश्मों के देरी चला कर अपना जीवन यापन कर रहे हैं जिस पर टीम ने वहां रेट कियो और तीनों को निरफतार कर लिया ये एक 2006 का मर्डर केस्ता गाउं से मिले का जो हमारे पास एक्यूजड है एक दरंपाल है बादुर सिंग है सत्पाल है इन्होंने 2006 में गाउं में ही परिवारिक रंजिस में चार लोगों की फत्या कर देदी और ये लगबग सोड़ा साल से फरार चल रहे थे गठना के बाद से अब तक पुलिस की रखती में नहीं आए थे शोड़ा साल से ये अलग-अलग इलाकों में एरादस्थान में रहे हैं कहीं मजदूरी की है कहीं खेती बड़ी की है कहीं अभी रिसेंटली MP में ये कोई डेरी बगारा पसुपलन बगारा करके गुजरा कर रहे थे अत्या मैं आरंस अरंस ही इस्तेमाल किये थे ये पहले शीयार प्यक में थे और वेल सुटर रहे हैं अत्यारों के बारे में अच्छी जान करी रही है और वो गुगोली मार गहते की गई थी तीनों ये सगे भाई है तो कि लोग इसमें गाउं में ही परिवारिक रंजिस थी उसमें एक ठंडी राम परेम राजेस ये तीनों ही भारत सिंग के पूतर थे और एक काला पूतर महिंदर सिंग था गाउं इसके सिंग्ली के ही रहने वारे थे चारों से आप शिरंज तो परिवारों कि थी आपस में आप तीनों पर ही इनाम घोषित किया था पिये वर्स दो जार नों में घोषित किया गई सुचना इनके तो हमारी साइबर सेल ने ममदद किये कोई कंटेक्ट में लगा दा और मुकबर की ममदद से हमारी टीम ने इसको MP से कोई जीरन है निमद्स के पास वहां से इनको लेकराई आरोपियों की एक ही अठावम साल है तकरीबन अठावम से और और 68 तक है लगवगिन की एज है वो अभी इनको अरेस्ट करके और सदर थाने का ये अभियोग है उसमें उस सदर थाना को पुलिस को हंडूर किया जाएगा आगे की फिर कारवाई अभियोग के दौरान जैसे भी तत्तिस में है उसके नुसार की जाएगा आपको बता दें कि पुलिस द्वारा घटना के पूरे 16 साल बाद तीनों आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है लेकिन संतोष जनक बात ये है कि देर से ही सही आरोपियों को उनके गुना की सजा दी जाई की रोतक से दिनेश कोशित सत्य खबर सत्य, सती, बेबार